हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Suhail Academy में। दोस्तों, आज आपको बहुत ही अलग सी वीडियो दिख रही होगी क्योंकि घर पर अभी काम चल रहा है और स्टूडियो वगैरह दोस्तों अभी वर्क चल रहा है, तैयार हो रहा है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आपका RPF constable and RPF SI में आपके लगभग कितने फॉर्म टोटल फिलअप हुए हैं और कितना आपको कंपटीशन देखने को मिलने वाला है इस बार RPF constable में और RPF SI के एग्ज़ाम में। आप सभी को पता है कि 14 मई आपकी RPF constable और एसआई की लास्ट डेट थी और कितने बच्चों ने फॉर्म भरा इसके बारे में दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कि RPF constable में हमारे कितने आपकी जो है वैकेंसीज थी और कितने बच्चों ने RPF constable में फॉर्म भरा, तो कांस्टेबल की अगर मैं बात करूं तो 4208 पदों पर आपकी ये भर्ती आई थी RPF constable की, और वहीं पर आपकी RPF SI की चार सौ बावन पोस्ट पर आपकी ये भर्ती आई थी सब इंस्पेक्टर की, जो आपकी RPF में आई थी। तो कांस्टेबल में आपके लगभग अगर मैं आपसे बात करता हूं कि कितने फॉर्म भरे गए हैं तो 25 लाख के आपके अप्रॉक्स आपके जो है टोटल फॉर्म भरे गए हैं, जो दोस्तों एक चौंकाने वाला आंकड़ा इसलिए है क्योंकि ये फॉर्म आपके कम भरे गए हैं। पिछली बार अगर हम लोग बात करते हैं 2018 या फिर 2019 में, ये संख्या फॉर्म की आपकी लगभग 50 लाख के प्लस थी, जो आपकी इस बार आपको जो फॉर्म देखने को मिले हैं। और अगर एसआई की मैं बात करता हूं तो यहाँ भी दोस्तों आपके पिछली साल के हिसाब से फॉर्म बहुत कम आए हैं, इतने कम फॉर्म आए हैं दोस्तों। और ये भी वो लोग हैं जिसमें से आधे से ज़्यादा लोग सीरियस भी नहीं होते हैं। तो कांस्टेबल में हमारे 25 लाख के आसपास आपके फॉर्म भरे गए हैं, वहीं आपके एसआई में 4 से लेकर 5 लाख तक फॉर्म भरे गए हैं। हालांकि इसकी जो आपकी फ़ीस की डेट है उसे भी बढ़ाया गया था, दोबारा से फ़ीस सबमिट करने के लिए आपको 1 से 2 दिन का समय मिला था। हो सकता है उसमें दोस्तों आपके एक आध लाख बच्चे जो हैं बढ़ जाएं, वहाँ से फ़ीस सबमिट कर दें। तो इतने हमारे जो हैं बच्चे हैं। तो कुल मिलाकर अगर आपसे मैं कहूँ कि कंपटीशन इस बार कैसा रहेगा, तो कंपटीशन इस बार हमेशा की तरह हार्ड नहीं रहेगा। कंपटीशन का लेवल इस बार दोस्तों ज़रूर कम होगा। और एसआई की अगर मैं बात करता हूँ, चार सौ बावन पोस्ट ज़रूर हैं, लेकिन चार सौ बावन के हिसाब से आपके फॉर्म भी दोस्तों कम आए हैं। अगर हम लोग बात करते हैं यूपीएससी, जहां पर आपका जिसके ज़रिए आप दोस्तों डीएम वगैरह बनते हैं यूपीएससी एग्ज़ाम में, तो वहाँ भी लगभग इतनी ही पोस्ट आती हैं, कभी 400, कभी 300, कभी 450, लेकिन वहाँ भी दोस्तों आपसे 10 लाख प्लस ही फॉर्म आपको देखने को मिलता है यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम में। लेकिन यहाँ पर आपके RPF SI में दोस्तों 4 से 5 लाख ही फॉर्म आपको देखने को मिला है। तो कुल मिलाकर आपकी जो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए आपके RPF एग्ज़ाम्स के लिए, चाहे कांस्टेबल हो या फिर आपका सब इंस्पेक्टर का हो, आपको पता है कि रीजनिंग आनी है 35 क्वेश्चन, आपके मैथ्स के आने हैं 35 क्वेश्चन, जिसमें दोस्तों सिर्फ आपकी अर्थमेटिक आपको देखने को मिलेगी, एडवांस का दोस्तों पोर्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि आपका अर्थमेटिक में दोस्तों आपको मेंसुरेशन देखने को मिल जाएगी, टेबल एंड ग्राफ जिसे दोस्तों हम डीआई बोल देते हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन, ये आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन एडवांस ज्योमेट्री है और आपके सर्किल्स वगैरह हैं, ये सब चीज़ें आपको, ट्रिग्नोमेट्री है, ये सब चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेंगी RPF के किसी भी दोस्तों आपको पेपर में। तो कुल मिलाकर आपसे मैं यही कहूँगा कि अर्थमेटिक मैथ के लिए तैयार करो बेहतरीन तरीके से, और रीजनिंग दोस्तों तैयार करो। जीके जीएस पर अच्छी खासी मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि जीके जीएस आपकी 50 क्वेश्चन रहने वाले हैं आपके RPF दोनों ही एग्जाम में। RPF constable का लेवल अलग होगा, टेंथ पास वैकेंसी है। RPF सब इंस्पेक्टर का लेवल अलग होगा, ग्रेजुएशन पास की आपकी वैकेंसी है। तो कुल मिलाकर आपसे यही कहूँगा कि तीन ही सब्जेक्ट हैं, चाहे आप कांस्टेबल का एग्जाम दें या फिर आप एसआई का एग्जाम दें, दोनों जगह आपके यही तीन सब्जेक्ट आपसे पूछे जाने हैं। और लेवल का भी कोई इतना फ़र्क नहीं होता है। अगर आप एसएससी के एग्जाम देखते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एमटीएस का क्वेश्चन आपको सीजीएल में मिल जाता है और सीजीएल का क्वेश्चन आपको एमटीएस में भी मिल जाता है। तो लेवल आपका ऐसा तैयार करें, जैसे मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि आप किसी एक एग्ज़ाम को टारगेट कर कर तैयारी ना करें, आप सिलेबस को टारगेट कर कर तैयारी करें। जैसे आपका मैथ है तो मैथ ऐसा नहीं कि RPF के लिए अलग पढ़ेंगे आप, यूपी पुलिस के लिए अलग पढ़ेंगे, रेलवे के लिए अलग पढ़ेंगे, एसएससी के लिए अलग पढ़ेंगे, ऐसा आपको नहीं करना है। आपका अगर मैथ कहीं आता है भारत के किसी भी परीक्षा में, तो दोस्तों आपको मैथ को तैयार करना है, जिससे हमारे जितने भी एग्जाम्स होते हैं हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम, वो सभी दोस्तों आप उस तरीके से कंप्लीट कर कर क्लियर करते चलें। तो किसी स्पेशल एग्जाम की तैयारी ना करते हुए स्पेशल सब्जेक्ट की तैयारी करना आपके लिए ज़रूरी है। इसी प्रकार से मैं रीजनिंग को भी कहूँगा कि रीजनिंग आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। पहले कंसेप्ट पढ़ें, कंसेप्ट के क्वेश्चंस लगाएं, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाएं। तो इस प्रकार से दोस्तों जब आप तैयारी करेंगे कंबाइंड कर कर, तो बहुत ही अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी। और आपको ये भी पता है कि आपका RPF का एग्ज़ाम टीसीएस करवाने वाली है, और टीसीएस का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाई, स्टैटिक जीके और करंट अफेयर। ठीक है, तो स्टैटिक जीके पर आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें। 50 क्वेश्चन है तो ये मानकर चलिए कि 10 प्लस क्वेश्चन आपके 15 प्लस 15 से आसपास ही दोस्तों, 14-15 भी हो सकते हैं, 16 भी हो सकते हैं। तो इतने क्वेश्चन आपको स्टैटिक जीके के देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे आपके RPF के एग्जाम में। तो जीके भी आपको खूब अच्छे से पढ़नी है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि 40 प्लस क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे या 35 प्लस 38 प्लस क्वेश्चन आपको जीके में करने पड़ेंगे तब सिलेक्शन होगा। लेकिन आपसे मैं कह दूं कि अगर आप 90 से लेकर 100 के बीच में अगर आपके क्वेश्चन बनते हैं, चाहे कांस्टेबल हो चाहे एसआई हो, आपका दोस्तों सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि इस बार कोई भी ग्रुप वाइज आपकी वैकेंसी नहीं है। जैसे पिछली बार ग्रुप थे, group A B C D E F, उस प्रकार से कोई भी दोस्तों आपका जो है मेरिट नहीं लगेगी। इस बार आपका जो होने वाला है वो आपकी ऑल इंडिया दोस्तों मेरिट लगेगी। तो ऑल इंडिया के हिसाब से ही दोस्तों जो है आपकी मेरिट लगाई जाएगी।
तो दोस्तों, अगर आप भी अपने RPF constable की तैयारी को और भी बेहतरीन करना चाहते हैं तो RPF constable के लिए आपकी चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन की तरफ से एक स्टडी गाइड आती है, जो दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार स्टडी गाइड रहने वाली है। इसमें दोस्तों आपको करंट अफेयर मिल जाएगा, सामान्य ज्ञान मिलेगा, सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति मिलेगा और आपको अंक गणित मिलेगा। मतलब दोस्तों आपका जो एकदम सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही दोस्तों ये आपकी स्टडी गाइड तैयार की गई है, जिसमें आपको 2000 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे, पाँच सॉल्ट पेपर भी देखने को मिलेंगे और इस स्टडी गाइड से दोस्तों आपकी तैयारी बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों हो सकती है। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों आपको हर एक विषय सूची दी गई है और प्रीवियस ईयर दोस्तों यहाँ पर पेपर भी दिए गए हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपकी तैयारी को और भी बेहतरीन बनाने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि इसके नीचे आखिर क्या है। देखिए यहाँ पर पूरा सिलेबस हो गया। उसके बाद दोस्तों प्रीवियस ईयर पेपर है, देखिए प्रथम पाली 2019 का ये प्रीवियस ईयर पेपर आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार से दोस्तों ये स्टडी गाइड आपको पूरी देखने को मिलेगी। तो स्टडी गाइड के साथ साथ में चक्षु पब्लिकेशन की कांस्टेबल की एक तो स्टडी गाइड हो गई और इनके दोस्तों प्रैक्टिस सेट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही में दोस्तों अगर आपको तीनों सब्जेक्ट की अलग अलग बुक चाहिए तो रेलवे की रीजनिंग की मिल जाएगी, रेलवे की मैथ्स की बुक मिल जाएगी और आपको रेलवे टीसीएस की आपको जो है सामान्य अध्ययन की बुक मिल जाएगी। चाहे आप कंबाइंड ले लें या फिर आप अलग अलग भी दोस्तों ये बुक्स को ले सकते हैं और साथ में प्रैक्टिस सेट जरूर लगाना, क्योंकि दोस्तों प्रैक्टिस सेट से आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से हो जाएगी। तो नब्बे, पचानवे या सौ के आसपास अगर आपका स्कोर है या फिर हंड्रेड प्लस भी अगर आपका स्कोर है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कुल मिला के ये कह सकता हूँ कि पचानवे से लेकर सौ तक के बीच में आप अगर कर रहे हैं स्कोर तो निश्चिंत रहें, आपका सिलेक्शन दोस्तों हो जाएगा। लेकिन कोशिश ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करें। मैं ये तो नहीं कहता कि अड़तीस क्वेश्चन करो जीके में, जीएस में, भाई ये चीज़ एक बहुत मुश्किल हो जाती है। जीके जीएस में अड़तीस क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन, बहुत पढ़ने वाला बच्चा होता है उसके भी लगभग पैंतीस प्लस ही क्वेश्चन ठीक हो पाते हैं। चालीस क्वेश्चन करना जीके जीएस में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल दोस्तों चीज़ है। ये कहना बहुत आसान है कि हाँ कर लो, यूट्यूबर भी कह देते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। बच्चे जो करते हैं, जो एग्ज़ाम देता है, उसे पता होता है कि चीज़ कितनी मुश्किल है। तो मुश्किल है तो उसको आसान बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश कीजिए, बस डिमोटिवेट आपको नहीं होना है। फॉर्म भी आपके कम ही भरे गए हैं पिछली बार के हिसाब से, और आपको ये भी पता है कि अगर यूपी पुलिस की भर्ती आई थी, साठ लाख फॉर्म पड़ा, पचास लाख पढ़ने वाले उसमें से तीन चार लाख ही लोग थे। इसी प्रकार हर एक वैकेंसी का यही सीन रहता है। कुछ लोग सिर्फ मज़े मज़े में फॉर्म भर देते हैं और कुछ लोग ये सोच के फॉर्म भर देते हैं कि मेरे दोस्त ने भरा है, मेरी फ्रेंड ने भरा है, तो मैं भी इस फॉर्म को भर देता हूँ, साथ में एग्ज़ाम देने जाएंगे, देखते हैं कहाँ जाएंगे, एग्ज़ाम के जरिए से घूम कर भी आएंगे उस शहर को। तो इस हिसाब से भी दोस्तों एग्ज़ाम बच्चे फिल करते हैं। तो अगर आप पढ़ने वाले हैं तो भाई अपना दरवाज़ा बंद करें और पढ़ाई स्टार्ट करें। और एग्ज़ाम की अगर मैं बात करता हूँ तो एग्ज़ाम मुझे नहीं लगता कि सितंबर अक्टूबर से पहले आपका ये एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम आपका बाद में ही जाएगा, क्योंकि इतना समय आपको लगभग तैयारी के लिए मिलेगा ही मिलेगा। तो आप सभी लोग दोस्तों वीडियो को देखते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर किसी को भी किसी भी प्रकार की कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप सभी लोग कमेंट कर कर इस वीडियो के नीचे छोड़ सकते हैं। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।